खबर पटना से है, जहां पर निलेश मुखिया की गोलीबारी मामले में पटना के सड़कों पे लोग उतर आए हैं। और बता दें कि वार्ड नंबर 22 की सुचित्रा देवी और स्थानीय गिरफ्तारी की मांग कर रहे हैं लोग। प्रशासन को 2 दिन का समय दे रहे हैं, अगर गिरफ्तारी नहीं हुई तो शहर का चक्का जाम करेंगे। सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं सुचित्रा देवी और रविशंकर प्रसाद।
तक पहुंचाइए।
क्या आपको शक है किसी पर?
हाँ है, धप्पू राय, पप्पू राय, गोरख राय, उसके पूरे परिवार पर शक है, यकीन है, शक नहीं है, यकीन है। मेरे पति ये कहा करते थे कि वो मुझे मार देगा, आज से नहीं 6 महीना 7 महीना, पिछले 4 वर्षों से, लेकिन इधर 5-6 महीने में ज़्यादा घटना घट रही है। हमेशा इन पर केस लादा जाता है, कभी कुछ तो कभी कुछ, कभी मरीन ड्राइव पर गुंडागर्दी करता है, मारता है, कभी देवन राय है तो मर जाते हैं, फिर जिंदा होकर चले आते हैं, और तीनों भाई पर हत्या का आरोप लग जाता है, हत्यारे बन गए, हत्या का नाम दे दिया गया।
आप जिनका नाम ले रही हैं उन्होंने एक वीडियो जारी किया और कहा कि
कुछ नहीं है, उसका वीडियो अपने पास रखे, ढकोसला है, दिखाता है, गुनाह करके दिखा रहा है, मरवा के गया है बैठने दूसरा जगह कि कुछ नहीं किया, मेरा भाई है, जो अपने भाई को मार दिया, बाप को मार दिया, वो मेरे पति का भाई बनेगा।
पटना एसएसपी के संज्ञान में भी ये मामला है, उसके बावजूद कार्रवाई नहीं,
कुछ नहीं कार्रवाई है सर। हम अपने पेपर दिखा सकते हैं आगे में। मेरे पति के लिए सुपारी दिया गया था भोला राय को, लेकिन उसकी मृत्यु हो गई, उसे मार दिया गया, लेकिन उससे मेरे पति की जान को दिक्कत था। वो हमेशा कहा करते थे कि वो मेरा सुपारी लिया है, हमको कभी भी मार देगा।
तो पटना पुलिस के अधिकारियों से आपने कोई बातचीत की है?
की है, उन्होंने तो यही कहा है कि अपराधी पकड़ा जाएगा, लेकिन उस पर मुझे विश्वास नहीं है, मुझे अपनी जनता पर विश्वास। लोग बोलता है दबंग था, ये था, वो था, मेरी जनता से कोई पूछे कि निलेश मुखिया क्या है, पूछे इन लोगों से क्या है।
गरीबों का मसीहा था।
सरकार से क्या कहेंगे?
यही कहेंगे हमको अपराधी चाहिए, मेरे पति का दोषी चाहिए। इनके एक मित्र थे 6 साल पहले, वीरमणि जिनका नाम है, बहुत अच्छे व्यक्तित्व के इंसान थे, उनको भी ऐसे ही मार दिया गया।
हर 1-2 साल पर
लीजिए, ये रहा, देखिए अच्छे से, बोलने से अच्छा है ये पेपर में
मतलब
थोड़ा इधर दिखा दीजिए।
देखिए जो आप लोगों ने FIR दर्ज करवाया है वही है,
वो है ना, पहले भी मतलब जो
नहीं है।
18 में वो
अपनी सुरक्षा के लिए उन्होंने दिया था कि मेरे परिवार पर जान कभी भी जा सकती है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन इस पर कोई कार्रवाई नहीं हुआ, बस पेपर बन के ऐसे ही रह गया। देख लीजिए, देखिए,
केवल बोला जाए कि
हाथ जोड़ता है, हाथ जोड़ के बोलता है कि साधु है, भाई है, गिरफ्तारी करवाइए उसका, हत्या करके घूमता है।
देखिए बेल पे घूम रहा है, वो बेल।
पति निलेश मुखिया को बीच सड़क पर जो है 7-8 गोली मारी जाती है।
निलेश मुखिया पर हुई इस कातिलाना हमले से पूरा पटना स्तब्ध है। नीतीश कुमार की सरकार में क्या हो रहा है? दिन दहाड़े लोगों को गोली मारी जाती है। मैं संसद में चूंकि विप था इसलिए मैं 3 दिन बाद आया। रोज मैं फोन से डॉक्टर से बात करता था, उनके भाई सुरेश बाबू से बात करता था। आज भी एम्स के डॉक्टरों से पटना पहुंचते बात कराया है। पटना पुलिस क्या कर रही है? कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है?
इसका जवाब चाहिए, जवाब चाहिए।
मैं निलेश जी की बहादुर वीरांगना धर्मपत्नी से मिला हूं, उनकी हिम्मत की मैं मजबूती देता हूं। मैं जाकर के स्वयं पुलिस वालों से बात करूंगा, लेकिन ये बहुत पीड़ादायक है कि इतनी बड़ी घटना हुई है, अभी तक किसी गिरफ्तारी क्यों नहीं हुई है? ये सवाल मैं पटना के एसपी, पटना के कलेक्टर और डीजीपी के सामने आपके माध्यम से उठा रहा हूं। मैं बात भी करूंगा। नीतीश बाबू, ये कौन सा राज्य है आपका? खाली हिंदुस्तान घूमेंगे और पटना में इस तरह का लोगों को मारा जा रहा है, क्या मतलब है इसका? या मारने की कोशिश की जा रही है और पुलिस 5 दिन में कार्रवाई नहीं करती? ये बहुत पीड़ादायक है। इसलिए हम पूरी मजबूती से खड़े हैं, करेंगे और मैं जाके पूरी सख्ती से इस विषय को उठाऊंगा। और ये मैं जानता हूं कि उनका परिवार सुरक्षा की गुहार कर रहा था और नहीं मिली। ये बहुत पीड़ादायक है। धन्यवाद।